Hello friends, welcome to government job information. तो फ्रेंड्स, न्यू NOTIFICATION आउट हुआ है GUJARAT POLICE CONSTABLE की तरफ से। तो चलिए इसके बाद हम लोग डिटेल्स जानते हैं। और डिटेल्स जानने से पहले अगर आप गवर्नमेंट जॉब से रिगार्डिंग कंटिन्यूसली NOTIFICATION पाना चाहते हैं देन इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, ओके, ताकि सबसे पहले गवर्नमेंट जॉब से रिगार्डिंग जब भी NOTIFICATION आए देन सबसे पहले NOTIFICATION आपका तक आएगा, ओके। तो चलिए इसके बाद हम लोग डिटेल्स जानते हैं। तो देखिए, name of the post GUJARAT POLICE CONSTABLE online form 2021 और इसको 25/10/2021 को इसको पोस्ट किया गया है और इसमें टोटल वैकेंसी दस हज़ार चार सौ उनसठ है, ten thousand, ten thousand four hundred fifty nine, okay. तो अब हम लोग एप्लीकेशन फ़ी के बारे में समझते हैं कि इसमें एप्लीकेशन, इस एप्लीकेशन को अप्लाई करने के लिए कितना पैसा लगेगा। तो देखिए, जनरल कैंडिडेट्स को इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए 4 रुपीज़ लगेंगे, ओके। एंड जनरल कैंडिडेट को छोड़ करके बाकी जितने भी कैटेगरी में आते हैं देन आप सभी को इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए किसी भी तरह का पेमेंट नहीं करना होगा, ओके। और इसका पेमेंट ऑनलाइन के थ्रू आप पेमेंट कर सकते हैं। तो चलिए इंपॉर्टेंट डेट्स देखते हैं कि कब से आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं और कब तक अप्लाई कर सकते हैं। तो देखिए, 23/10/2021 से आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं और 9/10/2021 तक आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो एज लिमिट देखते हैं, इसमें एज कितना होना चाहिए। तो देखिए, 18 से 34 के बीच में अगर आपका एज हो रहा देन आप इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हैं, ओके। एंड एजुकेशन क्वालिफिकेशन इसमें ट्वेल्थ पास होना चाहिए। अगर आप ट्वेल्थ पास है ten plus two with any stream, अगर आप साइंस से कंप्लीट किए हैं, आर्ट्स से कंप्लीट किए हैं, कॉमर्स से कंप्लीट किए हैं, देन आप इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हैं, ओके। तो चलिए अभी हम लोग वैकेंसी डिटेल्स जानते हैं। तो देखिए, अनआर्म्ड पुलिस कांस्टेबल के लिए इसमें मेल के लिए देखिए 3492 पोस्ट है, FEMALE के लिए 1720 पोस्ट है, आर्म्ड पुलिस कांस्टेबल के लिए 534 पोस्ट है मेल के लिए एंड FEMALE के लिए 263 पोस्ट है। एंड एस आर पी एफ के कांस्टेबल के लिए 4450 पोस्ट है मेल के लिए एंड FEMALE के लिए किसी भी तरह का इसमें पोस्ट नहीं है, ओके। तब हम लोग सिलेबस के बारे में जानेंगे और सिलेक्शन प्रोसीजर के बारे में जानेंगे, इसमें आप किस तरह से सिलेक्शन ले सकते हैं, ओके। तो चलिए देखते हैं। तो देखिए, सिलेक्शन प्रोसेस आपका फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट होगा इसमें, okay. And then written exam होगा एंड रिटन, रिटन एग्जाम होने के बाद आप स्पेशल क्वालिफिकेशन मार्क्स आप लोग को चेक किया जाएगा, okay. And then physical efficiency test होगा। तो चलिए पीएसटी के बारे में हम लोग डिटेल्स जानते हैं। तो देखिए, अगर आप एसटी कैटेगरी में आते हैं मेल के लिए, ओके, अगर आप मेल हैं और एसटी कैटेगरी में आते हैं तो आपका हाइट 162, एक सौ बासठ सी एम एफ होना चाहिए और आपका छाती जो है वो उनासी से चौरासी सी एम एफ के बीच में होना चाहिए और वेट आपका 50 के जी होना चाहिए, ओके। एंड देखिए, अगर आप एसटी में नहीं आते हैं, अगर आप मेल हैं और एसटी कैटेगरी में नहीं आते हैं, ओके, जनरल कैटेगरी में आते हैं, ओबीसी में आते हैं, देन आपका हाइट 165 सी एम एफ होना चाहिए, एक सौ पैंसठ सी एम एफ होना चाहिए और आपका छाती जो है वो उनासी से चौरासी के सी एम एफ के बीच में होना चाहिए और इसमें आपका वेट भी पचास के जी होना चाहिए। और FEMALE के लिए देखिए एसटी के लिए अगर आप FEMALE हैं और एसटी कैटेगरी में आते हैं देन आपका हाइट पचास one fifty C M F होना चाहिए, एक सौ पचास सी एम एफ होना चाहिए और आपका इसमें चेस्ट की, चेस्ट का किसी भी तरह का रिक्वायरमेंट नहीं है। ओके एंड बट आपका यहाँ पर वेट होना चाहिए चालीस के जी होना चाहिए। ओके एंड FEMALE के लिए देखिए जो जनरल में आते हैं, ओबीसी में आते हैं, ओके एसटी को छोड़ करके, तो आपका देखिए हाइट होना चाहिए एक सौ पचपन सी एम एफ और इसमें भी चेस्ट का रिक्वायरमेंट नहीं किया गया है। ओके एंड आपका वेट होना चाहिए चालीस के जी। तो चलिए एग्ज़ाम पैटर्न को हम लोग समझते हैं कि इसमें एग्ज़ाम किस तरह से होगा और कितना टाइम दिया जाएगा इस एग्ज़ाम में और इसमें नेगेटिव मार्क होगा कि नहीं होगा। तो देखिए आपका जो एग्ज़ाम है वो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होंगे। ओके एंड द क्वेश्चन, इसमें क्वेश्चन देखिए आप लोग को एक सौ क्वेश्चन पूछे जाएँगे और प्रत्येक क्वेश्चन एक मार्क्स कैरी करेगा। ओके और इसमें आप लोग को एक घंटा का टाइम दिया जाएगा, साठ मिनट का। ओके और यहाँ पर किसी भी, सॉरी, यहाँ पर नेगेटिव मार्क रहेगा। ओके एंड अगर आप किसी भी क्वेश्चन का अगर गलत आंसर देते हैं देन आपका ज़ीरो पॉइंट ट्वेंटी फाइव आप लोग को पेनल्टी लगेगा। ओके और एक चीज़ यहाँ पर the medium of the test will be Gujarati, जो एग्ज़ाम का मीडियम है वो गुजराती में ही होगा। और एग्ज़ाम सिलेबस हम लोग समझते हैं कि इसमें कौन-कौन टॉपिक से क्वेश्चन पूछे जाएँगे। ओके तो ये सिलेबस को आप लोग समझिए ताकि आपको, आप लोग फर्स्ट टाइम में इसको क्लियर कर सकें। देखिए तो आपको जनरल नॉलेज पे स्टडी करना होगा, करंट अफेयर पे, कंप्यूटर नॉलेज पे, psychology, history, geography, social studies, mental ability, fine for Indian institute constitution and criminal procedure, okay and code C P C nineteen seventy three, Indian penal code I P C अठारह सौ साठ एंड प्रोविडेंस एक्ट एटीन सेवेंटी टू। अब GUJARATI POLICE CONSTABLE physical efficiency test देखते हैं। तो देखिए हम लोग टेस्ट देखते हैं इसमें पीईटी का। तो देखिए इसमें कैटेगरी सबसे पहले हम लोग मेल के लिए देखते हैं। तो मेल के लिए देखिए मैं देखिए आप लोग को आप लोग को पाँच हज़ार मीटर का रनिंग करवाया जाएगा, जो कि आप लोग को पच्चीस मिनट का टाइम दिया जाएगा। ओके, अगर आप एसटी में आते हैं, एससी में आते हैं, ये मैटर नहीं करता, आप लोग को रनिंग सेम डिस्टेंस में ही करवाया जाएगा। ओके, आप कोई भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, आपको पाँच हज़ार मीटर आप लोग को रनिंग करवाया जाएगा, जो कि आप लोग को पच्चीस मिनट का टाइम दिया जाएगा। और FEMALE कैंडिडेट्स को इसमें सोलह सौ मीटर का रनिंग करवाया जाएगा, जो कि आप लोग को साढ़े नौ मिनट का टाइम दिया जाएगा। और एक सर्विसमैन में जो पहले से आते हैं उनको, उनको चौबीस सौ मीटर का रनिंग करवाया जाएगा, जो कि बारह, साढ़े बारह मिनट का टाइम दिया जाएगा। ओके, तभी हम लोग देखते हैं मार्क्स इसमें किस तरह से दिया जाएगा। तो अगर आप लेस देन, अगर आप कंप्लीट करते हैं अपना रनिंग बीस मिनट के पहले दिन आपको पच्चीस मार्क्स दिया जाएगा। ओके, एंड बीस से, बीस से बीस से साढ़े बीस मिनट के बीच में अगर आप कंप्लीट करते हैं अपना रनिंग देन आपको चौबीस मार्क्स दिया जाएगा। एंड साढ़े बीस से लेकर के इक्कीस मिनट के बीच में अगर आप कंप्लीट करते हैं रनिंग देन तेईस मार्क्स आप लोग को दिया जाएगा। ओके, और इसी तरह से आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर अगर आप लोग रनिंग में रनिंग आपको आप लोग को अच्छा है देन देन आप लोग को तो रनिंग निकल ही जाएगा, बट थोड़ा सा एग्ज़ाम का भी ध्यान रखिए और अगर आपका रनिंग अच्छा नहीं है देन आपको रनिंग में भी थोड़ा सा ध्यान देना होगा। ओके, तो देखिए अब हम लोग आते हैं इस रनिंग को आप लोग देख लिए। ओके, और यहाँ पर अगर आप 25 मिनट के बाद अगर आप रनिंग कंप्लीट करते हैं देन आप यहाँ पर डिसक्वालीफाइड हो जाएंगे। ओके, तो आपको 25 मिनट के अंदर ही आपको रनिंग कंप्लीट करना है। अगर 25 मिनट के अंदर कंप्लीट कर लेते हैं देन आप लोग सिलेक्शन ले सकते हैं इसमें। तो चलिए अभी हम लोग FEMALE के लिए समझते हैं। तो FEMALE में देखिए अगर आप सात मिनट के अंदर अगर आप कंप्लीट कर लेते हैं अपना रनिंग देन आप लोग को पच्चीस मिनट पच्चीस मार्क्स मिलेगा। ओके, एंड सात से साढ़े सात मिनट के बीच में अगर आप कंप्लीट कर लेते हैं अपना रनिंग देन आप लोग को तेईस मार्क्स मिलेगा। और साढ़े सात से आठ मिनट के बीच में अगर आप कंप्लीट कर लेते हैं देन आप लोग को इक्कीस मार्क्स मिलेगा। और इसी तरह से आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। और देयर इज कंडीशन कि साढ़े नौ मिनट के पहले आप लोग को एंटर करना है एंड साढ़े नौ मिनट के बाद अगर आप रनिंग कंप्लीट करते हैं देन आपको डिसक्वालीफाई किया जाएगा, वहीं से आप लोग को घर भेज दिया जाएगा। ओके, फिर नेक्स्ट प्रोसीजर के लिए आप लोग को नहीं बुलाया जाएगा। ओके, तो आई होप फ्रेंड्स आप लोग को इस वीडियो से हेल्पफुल लगा हो एंड अगर आपको इस वीडियो से हेल्पफुल लगा हो देन इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और अपने फ्रेंड्सों में भी शेयर कर दीजिए ताकि वो भी इस फॉर्म के अबाउट जान सके। ओके, एंड आपको इस जॉब से रिगार्डिंग किसी भी तरह का डाउट रहता है देन आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। ओके, एंड अगर आप इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए इंटरेस्टेड हैं देन इसका लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाकर आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। ओके, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।